Hello, good morning student, I am Raju Thakre and welcome in Excellent Academy Kurhadi. आपका Excellent Academy में बहुत स्वागत है। तो आज हमारा फिर से एक एचएससी का वीडियो कि जिसके अंदर में हमको एक केमिकल रिएक्शन के बारे में डिस्कस करना है जो अल्डिहाइड और कीटोन से जुड़ी हुई है। स्पेशली आज की रिएक्शन तो अल्डिहाइड की है और बहुत इंपॉर्टेंट रिएक्शन है क्योंकि आज का जो टॉपिक है वो Cannizzaro reaction है। और guys Cannizzaro reaction exam point of view बहुत इंपॉर्टेंट है। और इस वीडियो के अंत में अगर आपको ये रिएक्शन समझ में आती है और हमारा चैनल अच्छा लगता है तो हमारे चैनल्स को प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा, सब्सक्राइब कर दीजिएगा एंड शेयर कर दीजिएगा। और आपको अगर अगले वीडियो की नोटिफिकेशन चाहिए तो गाइज बेल आइकन पर भी क्या कर दीजिएगा, क्लिक कर दीजिएगा। मैं बड़े इजी तरीके से Chemistry में आपको इजी कैसे तरीके से समझा जा सकता है इसकी टिप्स देते रहूँगा। बीच-बीच में कुछ वीडियो इसके बाद में ऐसे भी आएगी जो टिप्स बेस्ड ऑन होगी कि जो आपको किस तरीके से ऑनलाइन स्टडी करना है, और उसके ऊपर भी अगला वीडियो मेरा होगा और अगले कुछ वीडियो के अंदर वैसी टिप्स आपको दी जाएगी। और आसान तरीके से कैसे Chemistry पढ़ना है इस बारे में भी मैं आपको सजेस्ट करते रहूँगा। तो गाइज चलो अपना टॉपिक है Cannizzaro reaction. और Cannizzaro reaction बहुत इंपॉर्टेंट एक रिएक्शन है क्योंकि इसके अंदर में ये एक नेम रिएक्शन है। पहली बात तो बता दूं, और मैं ऐसे कि आपको बोला था कि नेम रिएक्शन आपको सेपरेटली रजिस्टर पर लिखना बहुत इंपॉर्टेंट हो जाती है नेम रिएक्शन। और दो रिएक्शन बड़ी इंपॉर्टेंट है इस चैप्टर्स में। अगर नेम रिएक्शन की बात करूँ तो अल्डोल कंडेंसेशन रिएक्शन और एक Cannizzaro reaction. इसके ऊपर मैं जे डबल ई के अंदर एंड उसके साथ में नीट के अंदर, इन दोनों में इसके ऊपर में क्वेश्चंस मुझे दिखे हैं और दोनों के अंदर में इसके ऊपर में क्वेश्चंस पूछा है। तो गाइस बहुत इंपॉर्टेंट हो जाएगी ये रिएक्शन। इस रिएक्शन को पढ़ने से पहले कि दो इंपॉर्टेंट पॉइंट आपको लिख लेना है कि सबसे पहला इंपॉर्टेंट पॉइंट इसके अंदर में ये है कि ये सिर्फ अल्डिहाइड में होने वाली रिएक्शन है। मतलब ओनली अल्डिहाइड से this reaction occur in only aldehydes which do not have alpha hydrogen. मतलब जिन अल्डिहाइड में अल्फा हाइड्रोजन नहीं होता, ऐसे ही सिर्फ अल्डिहाइड के अंदर में ये तुम्हारी रिएक्शन होने वाली है। एग्जाम्पल में इसमें फॉर्मल्डिहाइड हो सकता है, बेंजल्डिहाइड, जिनके अंदर में अल्फा हाइड्रोजन नहीं होता। मतलब अल्डोल कंडेंसेशन के जस्ट अपोजिट रिएक्शन है, क्योंकि अल्डोल कंडेंसेशन में हमने देखे थे कि वहां पर हमको अल्फा हाइड्रोजन जिनमें प्रेजेंट होता है उन्हीं में वो अल्डोल कंडेंसेशन होता है। लेकिन Cannizzaro reaction ऐसे अल्डिहाइड में होता है कि जिनके अंदर में अल्फा हाइड्रोजन क्या होता है, अब्सेंट होता है, और ऐसे ही अल्डिहाइड में ये होगा। ये रिएक्शन कीटोन में नहीं होने वाली है। एक बात आपको क्लियर कर दूं पहले, ketone do not gives Cannizzaro reaction. और ये जो रिएक्शन का नेम Cannizzaro reaction, ये उसके बाद में आया कि जो, अ, स्टैनिस्लो Cannizzaro नाम का साइंटिस्ट था जिन्होंने इस रिएक्शन के बारे में हमको बताया, तो इनके नेम पे से इसका नाम आया है Cannizzaro reaction.
तो गाइज इसके अंदर में अगर दूसरा अगर इंपॉर्टेंट पॉइंट अगर लिख लेना है आपको कि ये जो रिएक्शन होती है कॉन्सेंट्रेटेड के ओ एच या फिर एन ए ओ एच, मतलब हाईली बेसिक मीडियम के अंदर, हाईली बेसिक मीडियम के अंदर में ये रिएक्शन होने वाली है। एंड प्लस इसमें हीट करना है, क्या करना है, हीट करना है इसके साथ में। तो ये दो चीज़ें आपको ध्यान रखना है और दोनों चीज़ें जस्ट अपोजिट हैं किसके, अल्डोल कंडेंसेशन के, क्योंकि वहाँ अल्फा हाइड्रोजन प्रेजेंट था, यहाँ एब्सेंट है। वहाँ डाइल्यूटेड क्या था, डाइल्यूटेड एन ए ओ एच को यूज कर रहे थे, यहाँ पर हम कॉन्सेंट्रेटेड एन ए ओ एच या के ओ एच को क्या कर रहे हैं, यूज कर रहे हैं। मतलब दोनों चीज़ें कैसी है, अपोजिट है, किसके अपोजिट है, तुम्हारे अल्डोल कंडेंसेशन के अपोजिट है। ये दो पॉइंट आपको अच्छे तरीके से नोट कर लेना है। तो चलिए अब इन दो पॉइंट को नोट करते हुए अपने रिएक्शन के तरफ बढ़ते हैं। तो मैंने इस रिएक्शन में आपको थोड़ी ज़्यादा थ्योरी दिया, क्योंकि थ्योरी देने के पीछे मेरा उद्देश्य ये था कि ये रिएक्शन इंपॉर्टेंट है और इसके ऊपर में कैसा क्वेश्चन आ सकता है, write a note on, uh, uh, Cannizzaro reaction आ सकता है क्या, एक ऐसा क्वेश्चन आ सकता ही नहीं, आया है दो मार्क के लिए इससे पहले मार्च 2014 में। क्वेश्चन ऐसा था कि write a note on self oxidation reduction reaction of aldehyde with suitable example. ऐसा क्वेश्चन दो मार्क के लिए आया था, अ, मार्च 2014 में। तो इसीलिए मैं थोड़ा नोट्स के तरीके से आपको इसकी ये नोट्स दिया हूँ कि ताकि आप लोग उसके अंदर में ये सब चीज़ें भी कर सको। तो गाइज इसके अंदर में सबसे पहली बात तो मैंने पहले पॉइंट पे वही लिखवाया कि इसका नेम कैसे आया है, कि Cannizzaro reaction ये नेम आया है कि स्टैनिस्लो Cannizzaro साइंटिस्ट के बाद में इसके नेम पे से इसका क्या है, नेम आया। और वहाँ पर लिखवाया हूँ मैंने कि अल्डोल कंडेंसेशन जो होता है, ये अल्डोल कंडेंसेशन जो रिया सॉरी Cannizzaro जो रिएक्शन होती है, Cannizzaro reaction सिर्फ उन्हीं में होती है कि जिनके अंदर में अल्फा हाइड्रोजन क्या होता है, अब्सेंट होता है। मतलब aldehyde which do not have alpha hydrogen atom, मतलब ऐसे अल्डिहाइड कि जिनके अंदर में अल्फा हाइड्रोजन नहीं होता, तो ऐसे सिर्फ फॉर्मल्डिहाइड और कौन है, बेंजल्डिहाइड, या टर्सरी भी कंडीशन में आ सकते हैं, टर्सरी कुछ टर्ट वाले कंपाउंड भी इसके अंदर में आ सकते हैं। तो इसको हीटिंग करना है कॉन्सेंट्रेटेड अल्कली के साथ, इसमें 50% कॉन्सेंट्रेटेड एक्वेस सॉल्यूशन ले सकते हो एन ए ओ एच का या के ओ एच का। कोई कोई बुक पर आपको 33% भी कॉन्सेंट्रेटेड दिखाई देगा, कंफ्यूज नहीं होना है, हमारे अकॉर्डिंग टू बुक के हिसाब से 50% कॉन्सेंट्रेशन बोला है, इसलिए हम 50% ही कॉन्सेंट्रेशन, अ, के प्रेजेंस में ये रिएक्शन लेंगे। एंड इसका सेल्फ ऑक्सीडेशन एंड रिडक्शन, अब सेल्फ ऑक्सीडेशन एंड रिडक्शन करना है मतलब क्या करना है, रेडॉक्स रिएक्शन करना है। और this reaction is called as the dis, disproportionation reaction, या फिर इसको हम सेल्फ ऑक्सीडेशन रिडक्शन भी बोल सकते हैं, या सेल्फ रेडॉक्स रिएक्शन भी बोल सकते हैं, या डिसप्रोपोर्शनेशन रिएक्शन भी बोल सकते हैं। अब डिसप्रोपोर्शनेशन रिएक्शन यानी क्या होता है कि ऐसी, ऐसा केमिकल रिएक्शन कि जिसके अंदर में किसी एक ही यूनिट का, किसी एक ही यूनिट का ऑक्सीडेशन भी हो और रिडक्शन भी हो।
मतलब यहाँ देखो मैंने फॉर्मल्डिहाइड एग्जांपल में लिया तो उस फॉर्मल्डिहाइड का ही ऑक्सीडेशन हो रहा है और फॉर्मल्डिहाइड का ही क्या हो रहा है, रिडक्शन भी हो रहा है। तो जब एक ही यूनिट का अगर ऑक्सीडेशन भी हो रहा है और रिडक्शन भी हो रहा है तो ऐसी केमिकल रिएक्शन को अपन डिसप्रोपोर्शनेशन रिएक्शन बोलते हैं। मतलब Cannizzaro reaction is also called as disproportionation reaction. Is it clear guys? मैं आपको ये बता दूं, आपको वन मार्क का क्वेश्चन ये भी हो सकता है कि why Cannizzaro reaction is said to be the disproportionation reaction, या फिर व्हाट इज डिसप्रोपोर्शनेशन रिएक्शन, ऐसा भी क्वेश्चन आ सकता है। तो इसीलिए इसके ऊपर में थोड़ा सा आपको फोकस करना है। फिर इस रिएक्शन में क्या होता है कि aldehyde is oxidise to carboxylic acid. पहला जो अल्डिहाइड जो होता है, वन मॉलिक्यूल ऑफ अल्डिहाइड जो होगा ये कार्बोक्सिलिक एसिड, लेकिन मैं कार्बोक्सिलिक एसिड ना बोलती हूँ यहाँ पर, इसका कार्बोक्सिलिक एसिड का साल्ट बोलेंगे हम लोग। क्या बोलेंगे? साल्ट। कार्बोक्सिलिक एसिड तो लिख दिया मैंने, लेकिन उसका क्या बनेगा? साल्ट बनेगा कार्बोक्सिलिक एसिड का। एंड सेकंड वाले का क्या मिलेगा? अल्डिहाइड मिलेगा। क्या मिलेगा? सेकंड वाले अल्डिहाइड से क्या मिलेगा? अल्कोहल मिलेगा। क्या मिलेगा? अल्कोहल। तो मतलब एक अल्डिहाइड कार्बोक्सिलिक एसिड के साल्ट में कन्वर्ट होगा और दूसरा अल्डिहाइड अल्कोहल में क्या होगा? कन्वर्ट होगा। और इसी एग्जांपल को मैंने लिया यहाँ पर देखो, when formaldehyde is heated with 50% concentrate of KOH लिया, चलो NaOH ने लेते हुए KOH लिया। तो देखो यहाँ पर एक दो मॉलिक्यूल्स है फॉर्मल्डिहाइड के, कंफ्यूज मत होना, किसी किसी बुक पर ट्वाइस लिख दिया होगा एकदम से, तो कंफ्यूजन होने की कोई ज़रूरत नहीं है, ठीक है, ट्वाइस भी लिख सकते थे हम लोग। अब यहाँ KOH के साथ में रिएक्शन हो रहा है, तब जाकर के एक मिथेनॉल बन रहा है और दूसरा पोटेशियम फॉर्मेट बन रहा है। तो मतलब एक के पास में अपने को ऐसा नजर आ रहा है कि एक के पास में ऑक्सीडेशन हो रहा है, मतलब देखो अगर ऑक्सीडेशन तो आपको एक चीज़ ध्यान रखना पड़ेगा, अल्डिहाइड का जब ऑक्सीडेशन होता है तो क्या बनता है और अल्डिहाइड का रिडक्शन होता है तो क्या बनता है। तो अल्डिहाइड का जब ऑक्सीडेशन होगा तो नो डाउट 101% उसका कार्बोक्सिलिक एसिड का आयन बनेगा, और रिडक्शन होगा तब क्या बनेगा? अल्कोहल बनेगा। हमने पढ़े ना, इतना तो chemistry हमने पढ़ लिया है, इतनी chemistry हमने पढ़ी है, chemistry में अल्डिहाइड कीटोन के बारे में पढ़ चुके हैं, तो हमने इससे पहले ही पढ़े कि अल्डिहाइड का ऑक्सीडेशन अगर होता है तो उसका सोडियम साल्ट मतलब या फिर कार्बोक्सिलिक एसिड बनता है, और उसके बाद में उसका अगर रिडक्शन होता है तो अल्कोहल बनता है। हमने इतना chemistry पढ़ ली है, लेकिन रिएक्शन को देखने के बाद में मुझे समझ में नहीं आ रहा है, क्योंकि KOH था एक के पास में, चलो ठीक है ओके का ग्रुप गया मतलब, और दूसरे के पास में एक ही एच बचा, तो दोनों एच कैसे आए, ये कंफ्यूजन यहाँ हो सकता है। तो अभी ध्यान रखना, एक अल्कोहल में कन्वर्ट होगा, दूसरा किसमें, कार्बोक्सिलिक एसिड में। आपको मैकेनिज्म बताऊंगा आगे जा करके, तो आपको पूरी चीज़ें क्लियर हो जाएगी। मैं इसी का मैकेनिज्म लास्ट में लूँगा, वीडियो के अंत में इसका मैकेनिज्म जरूर बताऊंगा, बट याद रखना पहला मॉलिक्यूल का क्या हुआ, रिडक्शन हुआ तो अल्कोहल बना, और दूसरे मॉलिक्यूल का क्या हुआ, ऑक्सीडेशन हुआ, तब जा करके उसका क्या बना, पोटेशियम फॉर्मेट बना, मतलब साल्ट बना। Is it clear guys? अब इसके बाद में अपने को मैंने दूसरा एग्जांपल, सेम एग्जांपल मैंने बेंजल्डिहाइड के लिए भी लिया। बेंजल्डिहाइड के मैंने डायरेक्टली ट्वाइस लिख दिया, आपको पता है एक के पास में ओ एच ग्रुप आ जाएगा, दूसरे के पास में एन ओ एन ए चला जाएगा, क्योंकि एन ए ओ एच लिया यहाँ पर। तो ये आपको, आपको इस तरीके से दोनों का आपको समझा करके दूंगा कि मैकेनिज्म किस प्रकार से आ रहा है। और मैंने यहाँ पर लिखवा भी दिया होगा इस कि यहाँ पर किस में ये यहाँ पर होगा और किस में नहीं होगा। Cannizzaro reaction सिर्फ उसमें होगी कि जिसके अंदर में अल्फा हाइड्रोजन एटम नहीं है, और ऐसा हो सकता है कीटोन्स तो पूरे, उसके बाद में अल्डिहाइड में से अगर एसिटल्डिहाइड में नहीं होगा, प्रोपेनल्डिहाइड में नहीं होगा, एक्सेट्रा what ever जो भी आगे के पूरे उनमें नहीं होगा। क्रॉस अल्डोल कंडेंसेशन भी वही है, इसके एटम उधर जाएंगे तो क्रॉस अल्डोल कंडेंसेशन में क्या होता है कि दो अलग अलग, दो अलग अलग अगर अल्डिहाइड हो गए जिनके अंदर में अल्फा हाइड्रोजन के एब्सेंट है, तो जब दो अलग अलग अल्डिहाइड जो होते हैं जिनके अंदर में अल्फा हाइड्रोजन एब्सेंट होते हैं, तब जाकर के उसको हम क्या बोलते हैं, क्रॉस्ड Cannizzaro reaction बोलते हैं। क्या बोलते हैं, क्रॉस्ड Cannizzaro reaction. तो ऐसे दो ही है ना, बेंजल्डिहाइड और फॉर्मल्डिहाइड, तो मैंने आपस में रिएक्ट कर दिया तो एक से अल्कोहल बनेगा, दूसरे से क्या बनेगा, साल्ट बनेगा। तो मैंने बेंजल्डिहाइड का रिडक्शन करवा दिया, बेंजल्डिहाइड का रिडक्शन करवा दिए तो यहाँ पर अल्कोहल बन गया, और मैंने फॉर्मल्डिहाइड का क्या करवा दिया, ऑक्सीडेशन करवा दिया, तो उसका क्या बन गया, साल्ट बन गया। उल्टा भी कर सकते थे, कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है, ठीक है गाइस। लेकिन ये रिएक्शन देखने के बाद में साधारण सा एटम किधर जा रहे हैं अपने को बैलेंस टाइप नहीं दिखाई दे रही और नहीं समझ में आ रहा है, और इसीलिए गाइस मैं इसका मैकेनिज्म बता रहा अभी। तो इस मैकेनिज्म को मैं राइट करवा के दिखा रहा आप लोगों को, तो स्टेप बाय स्टेप मैं जैसे लिखते जा रहा उस चीज़ को लिखते हुए चलना, मैकेनिज्म किस प्रकार से है, क्योंकि यहाँ पर इरेज भी करूँगा मैं बीच बीच में, तो इसलिए थोड़ा सा ध्यान रखना कि मैकेनिज्म को समझते हुए। तो सबसे पहले देखो मैं मैकेनिज्म को स्टार्ट कर रहा। तो सबसे पहले मैंने फॉर्मल्डिहाइड का एग्जांपल ले लेता। तो फॉर्मल्डिहाइड में कार्बन होगा, सी डबल बॉन्ड ओ होगा, एक एच इधर होगा और दूसरा एच क्या हो जाएगा, इधर हो जाएगा। ये फॉर्मल्डिहाइड है। सबसे पहले पिक्चर में कौन आ जाएगा, के ओ एच आएगा। कौन आएगा, के ओ एच। सबसे पहले पिक्चर में के ओ एच आ गया। अब सबसे पहले के ओ एच आएगा तो के को थोड़ी देर छोड़ो, इसका ओ एच निगेटिव आयन को बाहर निकालो। तो ओ एच निगेटिव आयन को मैंने बाहर निकाल दिया। तो ये ओ एच निगेटिव, तो इसके ऊपर निगेटिव है, तो इधर पॉजिटिव वाले के तरफ क्या होगा, अट्रैक्ट होगा। तो कार्बन के ऊपर में पार्शियल पॉजिटिव चार्ज होगा और ऑक्सीजन के ऊपर में पार्शियल निगेटिव होता है, और कार्बन के ऊपर पार्शियल क्या होता है, पॉजिटिव होता है। अब कार्बन के ऊपर में पार्शियल पॉजिटिव है तो ये ओ एच इसके तरफ क्या हो जाएगा, अट्रैक्ट हो जाएगा, और इस वजह से ये वाला बॉन्ड यहाँ से टूटेगा, ये वाला बॉन्ड यहाँ से क्या हो जाएगा, टूट जाएगा। कार्बन का बॉन्ड यहाँ से क्या हो जाएगा, कार्बन और ऑक्सीजन के बीच में का बॉन्ड ऐसे टूट के इलेक्ट्रॉन्स किसको देगा, ऑक्सीजन को देगा। इलेक्ट्रॉन ऑक्सीजन के ऊपर देगा तब पिक्चर में कैसे बन जाएगा, अब यहाँ पर क्या हो जाएगा, कार्बन और ऑक्सीजन के बीच में क्या हो जाएगा, सिंगल बॉन्ड हो जाएगा।
और इसका सिंगल बॉन्ड होने की वजह से ये या जैसे का वैसा, यहाँ पर एक क्या आ जाएगा, यहाँ पर एक ओ एच का ग्रुप आ जाएगा, ये ओ एच आ गया, और यहाँ पर फिर से वो एच जैसे का वैसा हो जाएगा। ठीक है गाइस, इतना आपको समझ में आ रहा है? तो इतना समझ में आया तो अपने कुछ नहीं किए, हमने सिर्फ इतना किए कि ओ एच के ओ एच में का हमने कार्बन के तरफ क्या कर दिए, शिफ्ट कर दिए। तो कार्बन के साथ में उसने बॉन्ड बना दिया, तो ऑक्सीजन और कार्बन के बीच में का जो डबल बॉन्ड था, पाई बॉन्ड था, वो ब्रेक हुआ। ब्रेक होकर के वो इलेक्ट्रॉन यूज किया, किसको, ऑक्सीजन को दे दिया। तो उसके बीच में सिंगल बॉन्ड, तो इसके ऊपर में क्या आ गया, निगेटिव चार्ज आ गया। इसके ऊपर में ऑक्सीजन के ऊपर में कौन सा चार्ज आ गया बच्चों, निगेटिव चार्ज आ गया। इज इट क्लियर गाइज? इसको नोट कर लो पटापट, इतना वीडियो को पॉज करना, रोक देना और इसको क्या कर लेना, नोट कर लेना। तो चलो आपने नोट कर लिए होगे तो मैं आगे बढ़ता। तो अब अपने पास में आयन है, एक एनायन है। अब इस एनायन को लेता, वहीं से शुरुआत करता एनायन से। आपको फिर से लिखने की जरूरत नहीं, मैं फिर से इसलिए लिख रहा क्योंकि मेरे पास में मैंने इरेज कर दिया था। ये निगेटिव चार्ज है, ठीक है। और यहाँ पर एच है, यहाँ पर क्या है, ओ एच है, और यहाँ पर क्या है, एच है। अब देखो कहानी में, पिक्चर में क्या आता है। इस समय पर इस पिक्चर में इसके साथ में दूसरा वाला यहाँ पर ग्रुप क्या हो जाएगा, अटैच हो जाएगा। इस पिक्चर में दूसरा वाला ग्रुप यहाँ पर क्या हो जाएगा, अटैच हो जाएगा। लेकिन इससे पहले क्या होता है कि ये जो ये यहाँ का जो ऑक्सी, ये निगेटिव चार्ज है, ये इलेक्ट्रॉन फिर से क्या करेगा, वापस करेगा। अब इलेक्ट्रॉन क्यों वापस करेगा, इसके पीछे की वजह है कि यहाँ का जो हाइड्रोजन एटम क्या होगा, वापस ये इलेक्ट्रॉन लेकर के बाहर निकल जाएगा, एच निगेटिव बाहर निकलेगा। एच निगेटिव जब बाहर निकलता है तो ये इलेक्ट्रॉन वापस कर देता है और वापस करने की वजह से फिर से डबल बॉन्ड बन जाता है। अब मुझे क्यों ऐसा क्यों कर रहा है, क्योंकि मैं आपको ऐसा लगा होगा कि मैं इसको डबल बॉन्ड यहाँ से वापस कर दिया, डबल बॉन्ड बन गया तो OH निकलना चाहिए, निकलना चाहिए ना OH, लेकिन OH नहीं निकलेगा क्योंकि मुझे फॉरवर्ड रिएक्शन लेके जाना है। According to principle, principle of Lick Ackley, उसके हिसाब से बोलता है कि रिएक्शन को फॉरवर्ड लेके जाना है, क्योंकि OH हटा दिया तो फिर से पीछे चला जाऊंगा ना मैं, OH हटा दिया तो फिर से पीछे चला जाऊंगा, मेरा वही पहले रिएक्शन लिया था वही बन जाएगा। तो मुझे फॉरवर्ड जाना है, बैक नहीं जाना है। और अपने को KOH का कॉन्सेंट्रेशन बहुत ज़्यादा था, हाईली कॉन्सेंट्रेटेड हमने KOH ली है, तो OH का कॉन्सेंट्रेशन ज़्यादा, इसलिए H यहाँ से निकलेगा। अब ये जो H यहाँ से निकला है, ये दूसरे जो अल्डी-, अल्डिहाइड के मॉलिक्यूल के तरफ अट्रैक्ट होगा, दूसरा वाला जो अल्डिहाइड है उसके तरफ अट्रैक्ट होगा। तो देखो ये सी डबल बॉन्ड हो, दूसरा वाला अल्डिहाइड ले लेना बाजू में, यहाँ आप बाजू में लेना। अब यहाँ पर मैंने H दे दिया, यहाँ पर क्या दे दिया, H दे दिया। क्लियर गाइस? तो ये वाला जो निगेटिव वाला है यच, ये फिर से अट्रैक्ट होगा किसके ऊपर, ये कार्बन के तरफ। ठीक है गाइस, अब ये कार्बन के तरफ अटैक हो जाएगा तो कार्बन के तरफ अटैक हो जाएगा यच, तो प्रॉब्लम वाली बात हो जाएगी। अब यहाँ यच तो इसके ऊपर में क्या हो जाएगा, चार्ज आ जाएगा, है ना, इसके ऊपर में क्या आ जाएगा, चार्ज आ जाएगा। तो इसी वजह से इसके ऊपर में अपने को प्रॉब्लमेटिक कंडीशन हो सकती है। तो ये, ये क्या बन जाएगा, इसके ऊपर में ऐसा एक कंपाउंड बन जाएगा। किस प्रकार से, तो इतना लिख लो पहले, मैं बता देता हूँ उसको कैसे बन जाएगा, बता देता है। इतना आपने कर लिए पहले, इतना कर लो आप लोग।
ठीक है गाइस, इतना कर लिया आप लोगों ने, तो कर लिए बच्चों आपने इतना। अब देखो क्या हो रहा है, तो हमने जो यच निकाले थे वो एक जहाँ से अपन ने क्या किए थे, अपन ने यच निकाले थे, तो उसके पास में देखो तो ये सी डबल बॉन्ड ओ वापस आया होगा और यहाँ पर यच आया होगा और यहाँ, यहाँ से तो सॉरी ये एच तो निकल गया, सॉरी हाँ, तो यहाँ पर सी डबल बॉन्ड ओ आया होगा। ये देखो ये सी डबल बॉन्ड ओ जैसे का वैसा, यहाँ का एच चला गया तो उसके पास में ओ एच बचा है नीचे में और ये एच ऐसा बचा। लेकिन जो एच मैंने वहाँ ट्रांसफ़र किया तो दूसरा वाला कंपाउंड कैसा बना कि उसके पास में एक, एक, एक एच ज़्यादा आ गया, ओ था, था ना ओ, तो यहाँ का ये बॉन्ड क्या हो जाएगा, ब्रेक हो जाएगा। और यहाँ का बॉन्ड ब्रेक होने की वजह से क्योंकि ये एक एच आ जाएगा, ये एक एच आ जाएगा और ये तीसरा वाला एच आ जाएगा, तो इसके ऊपर चार्ज क्या आ जाएगा, निगेटिव आ जाएगा। ठीक है गाइस, क्योंकि एक एच मैंने ट्रांसफर किया था ना जब पीछे के वीडियो में देख लेना पीछे जा करके थोड़ा, क्योंकि पहले वाले का जिससे मैंने एच निकाला, जिससे मैंने एच निकाला वो ऐसा क्या बन गया, ये इस तरीके से क्या बन गया, कार्बोक्सिलिक एसिड बन गया। ठीक है गाइस, और जिसके तरफ वो एच मैंने ट्रांसफर किया, क्योंकि यहाँ का एच मैंने निकाला था, यहाँ जो एच था वो एच मैंने निकाल दिया था और वो एच मैंने ट्रांसफ़र किया कहाँ, यहाँ ट्रांसफ़र किया दूसरे वाले मॉलिक्यूल में। ठीक है, मतलब पहले अल्डिहाइड के अंदर में मैंने, दूसरे वाले अल्डिहाइड के अंदर में मैंने इसको ट्रांसफर किया, तो इसका बॉन्ड टूट गया और इसके ऊपर में निगेटिव चार्ज आ गया। अब होता क्या है, जो पिक्चर में के था वो के इसके पास में आ जाता है, तो के के ऊपर क्या हो जाता है, पॉजिटिव चार्ज आ जाता है। ठीक है, तो अब इसके बाद में क्या होगा, अब इंटरचेंज होगा, क्योंकि मेरे को अल्कोहल उसका बनाना था और कार्बोक्सिलिक एसिड का साल्ट इसका बनाना था, तो यहाँ का एच यहाँ से फिर से इलेक्ट्रॉन लेकर के वापस जाएगा और ये वाला एच वापस जा कर के ये वाला एच सीधे ट्रांसफर होगा किसके पास, ये के के पास, और उधर का जो ये, ये, ये के के पास में, तो के वहाँ से हट जाएगा और ये वाला के किधर आ जाएगा, इस ओ के पास। तो ये क्या बन जाएगा बच्चों, ये सी डबल बॉन्ड ओ और यहाँ का एच जैसे का वैसा, और यहाँ पर ओ था, ओ के पास में अब क्या आ गया, के आ गया, के पॉजिटिव और ओ निगेटिव, इतना हो गया। और उधर का देखो इतना ग्रुप मतलब क्या हो गया, सी एच थ्री, तो ये सी एच थ्री और ये ओ ऊपर का जैसे का वैसा, और यहाँ का ये वाला एच उधर गया तो ये C H three O H, तो ये बन गया तुम्हारा अल्कोहल। तो ऐसा इसका मैकेनिज्म है, थोड़ा सा आपको इसको देख लेना, थोड़ा सा इसको अच्छे तरीके से, मैं इसका आपको बना करके पेज के ऊपर मैं स्क्रीनशॉट भी भेज दूंगा ताकि आप लोगों को अच्छे तरीके से समझ में आ जाए। Okay guys, thank you so much guys for watching this video. और इसके बाद में आपके लिए होमवर्क है कि आपको यही सही सेम मैकेनिज्म बेंजल्डिहाइड का बना करके मुझे भेजना है। ठीक है guys, thank you so much.